गूड मॉनिंग इस्टूडेंट प्रहलाद सरूप सरस्वती बिद्या मंदर इंटर कॉलिज जहंगिराबाद पुलेशर में आपका स्वागत है क्लास 10th V सब्जेक्ट कम्प्यूटर आज बात करते हैं नेटवर्क टॉपोलोजी के वारे में तो समझते हैं नेटवर्क टॉपोलोजी क्या है नेटवर्क टॉपोलोजी के बारे में विस्तार से समझने के लिए पहले नेटवर्क टॉपोलोजी की डेफिनेशन को समझना होगा जब भिविन पिरकार के कम्पूटर आपस में जुड़ते हैं और किसी तरह की जानकारी को शेर करते हैं तो इसे network कहते हैं computer जिस तरह से आपस में जुड़े रहते हैं उसे ही network topology कहते हैं Network Topology के प्रकार Network Topology निम्र प्रकार की होती हैं नेटवर्क को बनाने के लिए इस तरह की नेटवर्क टॉपोलोजी का प्रियोग किया जाता है। जानते हैं टॉपोलोजी के प्रिकार क्या हैं और कौन-कौन से हैं। नेटवर्क टॉपोलोजी के प्रिकार। फर्स्ट टॉपलोजी बस टॉपलोजी होती है, सेकंड रिंग टॉपलोजी होती है, थार्ड स्टार्ट टॉपलोजी, फोर ट्री टॉपलोजी और थाइब हाइबिरेट टॉपलोजी तो आईए आज हम आपको बस और रिंग के बारे में बताएंगे बस टॉपलोजी क्या है आप चित्र के माध्धम से देख रहे होगे सेम बस की तरह दिख रहे होगी इसमें आगे फायते और नुक्सान क्या क्या है मैं आपको बताऊँगा तो आईए चलते हैं बस टॉपलोजी इसमें एक तार के द्वारा सारे कम्पूटरों को जोड़ा जाता है यह वी नेटबर्क का एक ही प्रिकार होता है इसमें एक ही केबल से प्रतेग नेटबर्क डिवाइस जोड़े होते हैं इस केबल के सुरू तथा अंत के सिरे में एक मुख्य तर्यका दिवाइस लगा रहता है जो टर्मिनेटर होता है यह सिगनल्स को कंट्रोल में रखता है इसमें सारे कम्पूटर एक ही लाइन में जोड़े जोड़े जाते हैं इसके लिए Terminator का प्रियोग किया जाता है Burst Apology की Definition समझने के बाद इससे होने वाले फायदे भी जान लेते हैं यानि Burst Apology के Benefit यानि Burst Apology के फायदे क्या हैं इसके कुछ महत्पूर फायदे भी होते हैं जो आपको हम आगे बताएंगे तो चलिए जानते हैं Burst Apology के क्या फायदे हैं यह बहुत ही सस्ती टापriadोजी होती है Burst Apology के Network को Create करना बहुत सरल होता है इस टापराजी में कम ideals केबिल का प्रियोग किया जाता है कम से कम तार का प्रियोग इसमें किया जाता है यह सस्ती भी होती है और इसको create करना है नहीं आसानी से कर भी इसमें काम भी कर सकते हैं बहुत आसानी से अगर इसके फायदे हैं तो इसके नुक्सान भी होंगे बस टेपलोजी के नुक्सान जिस तरह इस टेपोलोजी के कुछ फायदे होते हैं उसी तरह इसके कुछ नुक्सान भी होते हैं जो आपको नीचे बताए गए हैं यह टेपोलोजी थोड़ा धीरे काम करती है अगर कोई एक कंपूटर फेल भी हो जाता है तो इसका सारा network फेल हो जाता है इसमें केवल की लंबाई सीमित होती है दूसरी बिटा रिंग टेपलोजी रिंग टेपलोजी क्या है यह network ए प्रिकार से ring बनाने का काम करता है यह network आखरी computer को सबसे पहले computer से जोडता है इसमें device अपने पास के दो device से जुड़ी होती है पिरतेक device में दो NIC यानि network interface card लगे रहते हैं इस प्रिकार से network का एक circle बनता है जिससे data एक ही दिसा में follow यानि जहां से शुरू हुआ और वहाई पे end होता है ring टेपलोजी का मतलब यह होता है बिटा ring टेपलोजी के अब चित्र के मादधम से देख रहे होगे ना तो उसका कोई end है ना उसका छोड है यानि जहां से शुरू है वहीं पे end ring टेपलोजी के फायदे benefit of ring टेपलोजी इसके network की गती काफी अच्छी होती है इसको install करने में खर्चा भी बहुत कम होता है इस टेपलोजी को manage करना भी आसान होता है इसमें किसी तरह के central device की जरूवत नहीं होती तो इसके फायदे आपने पढ़ लिए अब इसके नुकसान भी है ring टेपलोजी के नुकसान इस टेपलोजी से कुछ नुकसान होते है जो नीचे दिये गए है जानते हैं इसमें क्या नुकसान होते है इसमें अगर कोई एक computer खराब होता है तो इसे बजह से पूरा network खराब हो जाता है अगर computer में किसी चीज को add या remove करना होता है तो इस network को access करने में परिशानी होती है इस network में computer एक दूसरे पर निरवर होते हैं ring टेपलोजी में triple shooting करना बहुती कठिन होता है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो से like करना नहीं भूलें धर्नेवाद